नमस्कार दोस्तों, विश्व के फाइनेंशियल बाजार से एक बहुत इंपॉर्टेंट खबर सामने आई है। I am sure आपने सुना होगा Jack Ma के बारे में, one of the most successful person जहां पर ई कॉमर्स की बात होती है। ई कॉमर्स क्या है, जैसे कि भारत के अंदर आपने अमेजॉन के बारे में सुना है, फ्लिपकार्ट के बारे में सुना है, वैसे ही Jack Ma की ई कॉमर्स कंपनी है जिसका नाम है alibaba. लेकिन Jack Ma की एक और कंपनी है जिसका नाम है ant group. जी हाँ, A N T, Ant group. और इस group के द्वारा एक आईपीओ जारी किया जा रहा था चाइना के अंदर और हांगकांग के अंदर, लेकिन वहां की जो रेगुलेटरी अथॉरिटीज हैं उन्होंने अभी के लिए इस आईपीओ को सस्पेंड कर दिया है। And let me tell you, ये जो आईपीओ आने वाला था ये वर्ल्ड का बिगेस्ट आईपीओ था। तो एक तरह से बहुत बड़ा शॉकिंग है Jack Ma के लिए कि वहां की रेगुलेटरी ने, चाइना की रेगुलेटरी ने एक तरह से सस्पेंड कर दिया है। तो ये पूरा मामला है क्या, आईपीओ के बारे में जानेंगे, प्लस ये ant group क्या करता है, अब आगे क्या सिनेरियो बनेगा, इन सब के बारे में देखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं दोस्तों यहां पर हुआ क्या है। देखिए, सबसे पहले आपको जानना होगा आईपीओ के बारे में। इसको कहते हैं इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग। देखो, कोई भी कंपनी है, जैसे कि आप रिसेंटली एलआईसी के बारे में काफी सुन रहे होंगे, तो एक चीज बताओ, आपने निफ्टी सुना है, सेंसेक्स सुना है, Bombay stock exchange, national, national stock exchange. तो यहां पर क्या होता है कि ये जो स्टॉक एक्सचेंज है वहां पर आप रिलायंस का शेयर खरीद सकते हो, टाटा का शेयर खरीद सकते हो। क्या एलआईसी का शेयर खरीद सकते हो? नहीं खरीद सकते हो। क्यों? क्योंकि अभी एलआईसी लिस्टेड नहीं है यहां पर। अब रिसेंटली बात चल रही है, सरकार चाहती है कि एलआईसी का कुछ हिस्सा यहां पर बेच दिया जाए और इसके थ्रू काफी सारा जो पैसा है वो एलआईसी के पास आ जाएगा, एक तरह से सरकार के पास आ जाएगा। अब सरकार डिसाइड कर सकती है कि क्या वो पैसा अपने पास रखना चाहती है या फिर इस पैसे को फर्दर एक्सपेंड करना चाहती है एलआईसी को। ये एक अलग चीज है। लेकिन आपको समझना है कि आईपीओ क्या होता है। बेसिकली कोई भी कंपनी अपने आप को जब एक्सपेंड करना चाहती है, उसके, उसको पैसे की आवश्यकता होती है। तो एक ऑप्शन होता है वो बैंक के पास चला जाए, ठीक है, लेकिन कई बार बैंक पैसा नहीं देती, लेकिन देती भी है तो यहां पर बैंक से अगर आप पैसा ले रहे हो तो आप एक तरह से कर्जा उठा रहे हो, जिसकी वजह से हर बार आपको यहां पर इंटरेस्ट पेमेंट करना होता है। लेकिन इसको देखते हुए यहां पर जो कंपनीज हैं वो आईपीओ का रास्ता चुनती हैं। कंपनीज कहती हैं कि हमारे पास ये जो पूरा शेयर है, जो पूरा हिस्सा है, उसका कुछ हिस्सा हम बाजार में बेच देते हैं, उससे जो भी पैसा कलेक्ट होगा उसको फर्दर हम अपने बिजनेस को एक्सपैंड करने में लगाएंगे। तो यहां पर किसी भी कंपनी के द्वारा जब पहली बार पैसा रेस किया जाता है मार्केट में अपना शेयर बेचकर, उसी को कहते हैं आईपीओ। और एक बार जब बेच दिया उसके बाद दूसरी, तीसरी, चौथी बार जब अपना शेयर बेचा जाता है तो उसको एफपीओ कहते हैं, तब उसको आईपीओ नहीं कहते हैं। जब पहली बार कोई कंपनी अपना शेयर बेचती है और लिस्ट करती है उसको स्टॉक एक्सचेंज पर, उसको हम इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग कहते हैं। तो जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि अलीबाबा, सॉरी, ये Jack Ma की एक और कंपनी है जिसका नाम है ant group, यहां पर आप देख सकते हो।
इन्होंने रिसेंटली शेड्यूल किया था कि हम इसको लॉन्च करेंगे, आईपीओ लेकर आएंगे, कहां पर? चाइना के अंदर और हांगकांग के अंदर। लेकिन वहां की जो अथॉरिटीज हैं, जैसे कि हमारे देश में शेयर मार्केट को कौन रेगुलेट करता है? सेबी करती है, SEBI। तो वहां पर भी कोई रेगुलेटरी होती होगी, उन्होंने अभी के लिए उसको सस्पेंड कर दिया है, अलाउ नहीं किया गया है। अब मैं यहां पर तब से आपसे बात कर रहा हूं, it is one of the world largest IPO launch होने वाला था। अब ऐसा क्या है, देखो सपोज मैं कहता हूं कि कोई कंपनी है, सपोज यहां पर कोई कंपनी है, अ, अ, सपोज उसके पास 1000 शेयर है, उस कंपनी ने कहा कि आईपीओ के थ्रू हम सबसे पहले सिर्फ 100 शेयर्स बेचेंगे। आ रहा है समझ में? तो 100 शेयर का मतलब क्या हुआ, उस कंपनी का 10% हिस्सा वो कहां पर चला गया, मार्केट में लिस्ट हो गया। तो उससे 10% ये 100 शेयर बेचकर जितना भी पैसा आ रहा है वो कंपनी के पास आ रहा है। तो यहां पर जो ant group है वो करीब 37 बिलियन डॉलर रेस करने वाला था, मतलब इतने शेयर ऐसा बेचता वो जिसकी वजह से ant group के पास 37 बिलियन डॉलर आ जाते। और अभी तक इतिहास में आईपीओ के थ्रू किसी भी कंपनी ने 37 बिलियन डॉलर नहीं जुटाए हैं। लास्ट टाइम ऐसा हुआ था पिछले साल 2019 में, जो सऊदी अरब की कंपनी है सऊदी अरमको, आपको पता है ये बहुत बड़ा इसका ऑयल का बिजनेस है, कारोबार है, इन्होंने पिछले साल 29.4 बिलियन डॉलर मार्केट से रेस किए थे। मतलब इस कंपनी को ये पैसे मिल गए थे क्योंकि अपना कुछ हिस्सा इन्होंने यहां पर मार्केट में बेच दिया था। तो यहां पर बोला जा रहा था कि 37 बिलियन डॉलर जब ant group जुटाएगा मार्केट से तो वो सबसे बड़ा आईपीओ होने वाला था। लेकिन अब ये ant group क्या है, इसके आगे मैं आपको बताऊं, ant group आपको पता होना चाहिए। देखिए 2004 में जो Jack Ma की कंपनी है alibaba group, इसी group ने एक तरह से एक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया था, पेमेंट प्लेटफॉर्म जिसको कहते हैं। जैसे कि आज के डेट में भारत के अंदर क्या है, पेटीएम है, मोबीक्विक है, ये क्या है, पेमेंट प्लेटफॉर्म है। आप कहीं पर भी जाते हो, शॉपिंग करते हो, आप इसके थ्रू पेमेंट कर सकते हो। तो alibaba group ने भी ये प्लेटफॉर्म लॉन्च किया था ताकि काफी इजीली यहां पर पेमेंट किया जाए। और इस प्लेटफॉर्म का क्या नाम था, alipay. ध्यान रखना इसके बारे में, alipay इसका नाम था। और छोटे समय में, बहुत ही कम समय में इसने बहुत ज्यादा फेम हासिल कर लिया, मतलब कि बहुत ज्यादा फेमस हो गया। और यहां पर आप देख सकते हो आज के डेट में वन बिलियन डॉलर, वन बिलियन से भी ज्यादा इसके यूजर्स हैं। आप सोचिए 1 बिलियन से भी ज्यादा इसके यूजर्स हैं। और एक्टिव यूजर्स के मामले में 730 मिलियन यूजर्स मंथली बेसिस पर इसका, यहां पर जो है इसका यूज करते हैं। तो ये जो alipay है वो यहां पर सोच रहा था कि जो Jack Ma है ये सोच रहे थे कि इसको हम और ज्यादा बड़ा करा जाए, और ये ज्यादा बड़ा कैसा होगा, जब यहां पर और ज्यादा फाइनेंस आएगा और ज्यादा पैसा आएगा, इसके लिए उनको आईपीओ लॉन्च करना था। तो यहां पर देखिए क्या होता है कि alipay को आगे चलकर क्या किया जाता है, 2004 में इसको फॉर्म किया गया, alipay को यहां पर एंट फाइनेंशियल के अंदर ट्रांसफर कर दिया जाता है, मतलब कि alibaba group से हटाकर alipay कहां पर आ गया, एंट फाइनेंशियल, और एंट फाइनेंशियल को आगे चलकर इसका नाम कर दिया जाता है ant group. ठीक है, तो यही ant group है जिसको लॉन्च किया जाना था एज अ आईपीओ। यहां पर एक और चीज याद रखना, ये जो ant group है, अलीपे है, बेसिकली पेमेंट के साथ साथ इसने धीरे धीरे कर कर रिटेल लेंडिंग हो गया, जो लोन्स वगैरह दिए जाते हैं, वेल्थ मैनेजमेंट हो गया, इंश्योरेंस हो गया, ये सभी बिजनेस में भी आ गया था। लेकिन अब एक क्वेश्चन आता है कि आखिरकार जो चाइना के रेगुलेटर्स हैं उन्होंने आईपीओ क्यों कैंसिल कर दिया जैक मा का, ये जो ant group की हम बात करते हैं। तो आपको ऑब्वियस सी बात है, सिंपल सा आंसर है, वो चाइना है। यही एक आंसर अपने आप में काफी बड़ा आंसर बन जाता है, क्योंकि वो चाइना है इसीलिए उसने कैंसिल कर दिया। क्योंकि आप समझिए, चाइना के अंदर आप कोई भी चीज अपने हैंड पर नहीं ले सकते हो, आप बहुत ज्यादा पावरफुल नहीं बन सकते हो चाइना के अंदर। वहां पर हर एक चीज, स्पेशली जो पेमेंट वाली चीजें होती हैं, वो वहां की सरकार, सरकार तो है नहीं, वहां की जो सिंगल पार्टी है, स्टेट है, उसको वो पूरी तरह से कंट्रोल करते हैं। तो यहां पर जो गवर्नमेंट है, जो वहां की, अ, अ, पार्टी है और जो रेगुलेटर हैं, वो कहीं ना कहीं उनको दिक्कत होने लगा। उनको लगा कि ये कंपनी काफी ज्यादा बड़ी हो रही है और थर्ड पार्टी इस तरह का पेमेंट ऐप अगर आ जाएगा कंज्यूमर लेंडिंग बिजनेस में तो उनका जो प्रभाव है सरकार का और रेगुलेटर का वो कम हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं ये एक बहुत बड़ा रीजन है जिसकी वजह से उन्होंने इस चीज को कैंसिल किया है। दूसरा एक और रीजन मैं आपको बताता हूं, इसी साल की बात है, अक्टूबर के महीने में जो जैक मा है उन्होंने क्रिटिसाइज किया था चाइना की जो फाइनेंशियल रेगुलेटर है, जैसे हमारे यहाँ सेबी है, वहां की जो फाइनेंशियल रेगुलेटर है उनको क्रिटिसाइज किया था कि उनके जो लॉज हैं वो सब कुछ आउटडेटेड हो चुके हैं, वो इनोवेशन नहीं करने देते। तो ये सारे जो कमेंट्स हैं जैक मा के, कहीं ना कहीं यहां पर यह भी माना जा रहा है, इसको देखते हुए जो कम्युनिस्ट रिजीम है वो एक तरह से अनकंफर्टेबल होने लगी और यहां पर उन्होंने डिसाइड किया कि जो अलीपे है, जो ant group है, ये आईपीओ लॉन्च करने वाला है, इसको हम खत्म कर देते हैं, इसको लॉन्च नहीं करने देंगे। और पहली बार देखिए इसको सस्पेंड कर दिया जाए। मैं आपको बता रहा था ना, दो जगह ये आईपीओ आने वाला था, जैसे हमारे यहाँ नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है, दोनों जगह लिस्टेड होते हैं यहाँ पर शेयर्स। वैसे ही चाइना का जो शंघाई स्टॉक एक्सचेंज है, जिसको स्टार मार्केट कहते हैं, वहां पर ये लॉन्च होना था। तो सबसे पहले चाइना ने इस पर लॉन्च करने से मना कर दिया। इसको देखते हुए ant group ने क्या किया कि हांगकॉन्ग में भी जो ये लिस्टेड होने वाला था, लिस्टिंग होने वाली थी, इसको यहां पर अब कैंसिल कर दिया गया है। तो बेसिकली यही माना जा रहा है कि जैक मा का एक तरह से कंट्रोल करने के लिए ये सारे स्टेप्स लिए गए। लेकिन ऑब्वियस सी बात है, क्या कंपनी डायरेक्टली ऐसा बोलेगी? नहीं बोलेगी। तो कंपनी ने यहां पर क्या कहा है, कंपनी ने चुपचाप एक तरह से एक बयान दे दिया है कि कई सारे चेंजेस किए गए हैं ऑनलाइन लेंडिंग से रिलेटेड, इसलिए हमें यहां पर कैंसिल करना पड़ रहा है, कंपनी ऐसा कह रही है। ठीक है, तो लेकिन ऐसा है नहीं, ऑब्वियस सी बात है, जो मैंने आपको एक्चुअल रीजन बताया वही चीज यहां पर है। तो आगे यहां पर क्या होगा, नाउ व्हाट विल हैपन. तो यहां पर ant group को अगर, अगर वो अपने प्रैक्टिसेस में चेंज कर देते हैं और वहां की अथॉरिटीज को सेटिस्फाई कर देते हैं, मतलब एक तरह से आप कह सकते हो कि ant group जो है वो पूरी तरह से कब्जे में आ जाए यहां पर, वहां की रेगुलेटर के अंदर, वहां की कम्युनिस्ट, अ, पार्टी के अंदर, जो वो कहें वो अगर ant group मानेगी तब तो वो लॉन्च कर पाएंगे, अदरवाइज बहुत मुश्किल है चाइना के अंदर इतना ज्यादा पावरफुल होना। तो ये आगे का सिनेरियो है, लेट्स सी कि आगे क्या होता है। लेकिन अभी के लिए ये जो वर्ल्ड का बिगेस्ट आईपीओ लॉन्च होना था और बहुत ज्यादा उत्साह था पूरे विश्व भर में कि इतना बड़ा आईपीओ लॉन्च हो रहा है, लेकिन अभी के लिए ये सस्पेंड हो चुका है।
जाने से पहले मैं आईपीओ से रिलेटेड ही एक क्वेश्चन लेकर आया हूं। देखिए, जब भी आईपीओ लॉन्च होता है उसका एक प्राइस होता है ना, कोई भी शेयर है कि ये प्राइस जो है थ्री फिफ्टी रुपीज से थ्री फिफ्टी फाइव के बीच में हम बेचेंगे, ठीक है। एक प्राइस बैंड होता है जिसको हम कहते हैं, ठीक है। जैसे रिलायंस का शेयर है या फिर कोई भी शेयर है, उसको कहते हैं कि यहाँ पर ढाई सौ से हम दो सौ पचपन के अंदर बेचेंगे। तो ये जो प्राइस बैंड है दोस्तों वो कौन तय करता है, हु डिसाइड्स इट? क्या आप मुझे बता सकते हो? Merchant bankers, commercial banks, investment bankers या फिर म्यूचुअल फंड कंपनीज। इसका आंसर मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, इसके अलावा मैं अपने टेलीग्राम पर भी इसका आंसर डाल दूंगा और मैं लगातार कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं। इंस्टाग्राम के स्टोरीज के फॉर्म में आप यहां से जाकर इसको प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई कोर्स परचेज करना चाहते हैं, आप StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.